जैक्सन एरलाइन, एर डेकन, केंग फिशर वगेरा ने 2001 से इसके उपर फ्लाइटें शुरू की थे एरपोर्ट को पहले काउगड़ा एरपोर्ट के नाम से जाना जाता था अभी धरमशाला एरपोर्ट है और इसका एक्सेंशन भी हुआ जिससे की इस पर एटी आर फॉर्टी टू एरक्राफ उतर सके और एर डेकन का ये एरक्राफ 2007 में पहली बात यहां पर उतरा था इस समय तक्रीबान 1376 मीटर्स रणवे के लंबाई है और जैसा किशन जी ने बताया अगर जैगर होगी तो हम पूरा प्रत्म करेंगे कि इसको और बढ़ाया जाए ताकि यहां पर बड़े हवाईजाज भी उतर साए वैसे भी एरपूर्ट के नजदीक का बहुत सुंदर स्टेडियम अनुराग ठाकुर जी ना बनवाया है जिससे धरमशाला की छटा अपने आप भड़ गई है और जलाई लामा जी के कारण और दूसरे कारणों से यह हवाई अड़ा ज्यादा ज्यादा टूरिस देखता है आज और साथ साथ हिमाचल के पश्चिमोत्य जिले जितने भी हैं उन सब को कनेक्टिविटी एर कनेक्टिविटी यहीं से होची है चाहे चंबा हो चाहे अमीरपूर हो सब इधर से ही लोग बाग जाते तो इसलिए इस हवाईएटे की महत्तव बहुत है और हमें आशा है कि आगे आने वाले दिनों में अब तीस लाइट है इंडी बुटी अब तीस लाइट है इंडी बुटी